हम इस वक्त बीकानेर के लालगढ़ पैलेस में मौजूद हैं और हमारे साथ बीकानेर पूर्व से मौजूदा विधायक और भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी Siddhi कुमारी हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम बातचीत करेंगे। Siddhi जी, आपका स्वागत है India News में।
Thank you.
जी Siddhi जी, क्या कहेंगे आप, किस तरह से रहे पाँच साल जो गहलोत सरकार के रहे, किस तरह से आप आंकते हैं और आपके पाँच साल कैसे रहे विधायक के तौर पर?
जो मेरे पाँच साल थे विधायक के ओर से, तो वहाँ पे डेवलपमेंट का काम और जन समस्या में जहाँ तक पार पड़ सके, सरकार नहीं होते हुए भी एमएलए कोटे का प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन और उसकी क्रॉस चेकिंग, ये हमारा सबसे बड़ा एजेंडा रहा है इन पाँच सालों में।
जी। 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 तो इस बार क्या मुद्दा लेकर आप जनता के बीच में जा रही हैं, बीकानेर की जनता के बीच में?
जहाँ मैंने ये पाँच साल निकाले हैं, सबसे पहली दफ़े मैं जनता के बीच में आई थी, तो उसके अंदर जो सबसे ज़्यादा मुझे समस्या यहाँ पे लगी थी वो ये थी कि यहाँ पे मूलभूत जो सुविधा थी, जो कि महारानी साहब वसुंधरा राजे ने इनको सूर सागर के रूप में दिया, तो वो जो सूर सागर था वो एक इतना बीमारी का भी जड़ था और उधर जो क्या है कि वो इनहेबिटेड है, चारों तरफ से वहाँ पे लोग रहते हैं, तो वो बिल्कुल साफ सफाई करके दिया था, जिससे कि बीमारी की दर, डेंगू, मलेरिया एक्सेट्रा जो भी उस उस चीज़ से होती, कम से कम दस हज़ार ऐसे परिवार थे वो वहाँ पे उन लोगों के मतलब कि मेडिकली भी वो इम्प्रूव कर गए थे क्योंकि सूर सागर सही हो गया था।
जी।
तो ये सब हम लोगों ने खोया है, साफ सफाई, मूलभूत सुविधा, और सबसे ज़्यादा जो मैंने फील किया है कि यहाँ पे सुनवाई नहीं थी, कहीं से भी कोई सुनवाई नहीं थी।
जी।
तो ये सब हम लोगों ने जहाँ तक हो सके, कोटा इम्प्लीमेंटेशन बहुत कम आता है, तो इस हिसाब से भी हमने आगे रह कर के काम किया और इन लोगों की
जी, ये तमाम काम किए। Siddhi जी, एक और सवाल, आप राज घराने से हैं, लेकिन जनता के पास आप किस तरह से आपका चुनाव प्रचार शुरू होता है, सुबह किस तरह से होती है, क्योंकि अब चुनावी दौर है, दिन भर के आपका क्या शेड्यूल रहता है आजकल?
हाँ जो दिन भर है जो कैंपेन का रहता है, कैंपेन ट्रेल है, मेरे वेरियस वार्डों के अंदर मेरे चक्कर हैं और फील भी बहुत ज़्यादा होता है कि कोई ना कोई गली छूट जाती है, कोई ना कोई लोग रह जाते हैं।
जी।
हम लोग बहुत ट्राई करते हैं कि हर गली को हम लोग कवर करें और फिर भी हम लोग तीन चार घंटा भी एक वार्ड में लगाते हैं, कुछ ना कुछ रह जाता है।
जी आ, बिल्कुल। Siddhi जी, अगर बात करें सियासत की, राजनीति की, ये आपका दूसरा चुनाव है, किस तरह से आपने आपने कैसे फैसला लिया कि राजनीति में आए और अब अब कैसा लग रहा है राजनीति में आकर?
जब मैं आई थी तब मुझे अपने आप पे भी काफ़ी डाउट था। अब अब मुझे अपने आप पे भरोसा है। मैं ये सोचती हूँ कि यदि मैं सही ढंग से काम करूँगी और जिस हिसाब से आ, मेरे फादर और मेरे ग्रैंडफादर ने यहाँ पे जनता की सेवा की है, तो यदि मैं उनका वन फोर्थ भी ले लेती हूँ तो बीकानेर ईस्ट तो सफल है।
जी, यानी इनका कहना है कि जिस तरह से इनके इनके पूर्वज बीकानेर की जनता की सेवा करते आए तो ये भी वही काम करना चाहती हैं, उस काम को आगे बढ़ाना चाहती हैं। Siddhi जी, अगर बात करें विधानसभा की, अब विधानसभा में जब आप पहली बार विधानसभा में गई तो किस तरह का आपको वो अनुभव था, हमारे साथ शेयर करना चाहेंगी?
विधानसभा में जब पहली दफ़े गई तो पहले तो डेफिनेटली मुझे बड़ा अनयूजुअल लगता था सब कुछ। अभी I am getting used to it.
जी, वो विधानसभा का हंगामा, वो शोर शराबा।
I still, मैं अभी तक I am not used to it.
जी
अभी तक I am not used to it, but I will try and get used to it.
Ji Siddhi ji, इसके अलावा और भी अगर हम बात करें, अगर राजनीति की हम बात कर रहे हैं, मुद्दों पर अगर बात कर रहे हैं, तो आपको क्या लगता है कि अभी बहुत कुछ करना बाकी है बीकानेर में, और इस बार क्या, क्या आपके आपके मन में क्या आप क्या करना चाहती हैं बीकानेर की जनता के लिए जो आपको लगता हो कि हाँ सालों से ये समस्या हल नहीं हुई है?
सूरसागर सबसे बड़ी प्रायोरिटी है और ऐसे कई सूरसागर हैं। गंगा शहर में भी सूरसागर है, ऐसा कैसा डिस्पोजल ऑफ वेस्ट का कोई यहाँ पे सिस्टम है ही नहीं। और uh, मैं ये सोचती हूँ क्लीनलीनेस एक बहुत बड़ी you know habit forming होनी चाहिए।
जी।
तो हम लोग तो, मैं तो काफ़ी बाहर भी रहती हूँ, कभी-कभी मैं जाती हूँ, मैं देखती हूँ कि दूसरे शहरों में जैसे दिल्ली में, बॉम्बे में एक पूरा सिस्टम होता है डिस्पोजल का, वो यहाँ बीकानेर के अंदर है नहीं।
जी, वो नहीं है। Siddhi जी, अगर महिलाओं की बात करें, राजस्थान में महिलाओं की बात करें, हाँ अभी भी पर्दे में रहती हैं महिलाएं, घरों से बाहर वो उस स्तर में नहीं आती, तो उस पर क्या लगता है आपको कि महिलाओं के लिए भी बहुत कुछ करना बाकी है?
वो घूंघट में है या वो घूंघट में नहीं है, आई थिंक वो कंट्रीब्यूशन उतना ही है।
जी
उनका कंट्रीब्यूशन का कोई भी I can't से कि ये वर्ड इनफ है, डिक्शनरी का कोई वर्ड इनफ नहीं है। जब मैं अपने ईस्ट की महिला देखती हूँ और जिस जज्बे से वो मेरे सामने पेश आती हैं और जो मैं उन लोगों की कहानियाँ सुनती हूँ, तो आई थिंक विद घूंघट और विदाउट घूंघट they are doing well.
जी। जी। चलिए, तो इनका इनका कहना है कि घूंघट में और बिना घूंघट के महिलाएं अच्छा ही कर रही हैं। जी Siddhi जी, एक और बात, राजस्थान में हमने देखा महिलाएं अभी भी सर पर मटके उठाकर दूर दराज से पानी लेकर आती हैं, पीने का पानी लेकर आती हैं, तो अभी भी एक बड़ी समस्या है कि एक महिला होने के नाते आप राजघराने से हैं, आप सियासत में हैं, तो आपको नहीं लगता कि उस क्षेत्र में भी कुछ करने की ज़रूरत है?
ईस्ट के अंदर तो हर जगह पानी है, गांव के अंदर, हाँ गांव के अंदर, गांव के अंदर डेफिनेटली महिला को सब सुविधा प्रोवाइड करनी चाहिए।
गाँव की गाँव की हम बात। जी, आ, तो उनका कहना है कि महिलाओं के लिए, गाँव के अंदर महिलाओं के लिए जो सुविधाएं हैं वो देनी होंगी। आ, इसके अलावा अगर बात करें अप, जो क्राइम अगेंस्ट विमेन है, जो अपराध की अगर बात करें, तो आपको क्या लगता है कि राजस्थान में महिलाएं सुरक्षित हैं? क्योंकि कई आरोप लग रहे हैं सरकार पर, कई आरोप लगा रहा है विपक्ष, उस पर क्या कहेंगे आप?
महिला की सुरक्षा बहुत महत्वपूर्ण और नंबर वन प्रायोरिटी होना चाहिए।
जी, वहीं अगर बात करें, जो बड़े मुद्दों की बात करें राजस्थान के, जिस तरह से गांवों में अभी भी सड़कों की समस्या है, जो अगर हम दूर दराज के इलाकों की बात करें पानी की समस्या है, क्या आपको ये नहीं लगता कि सरकारें आती हैं लेकिन सही मायने में अभी गांव में बहुत कुछ करना बाकी है?
देखिए, मैं बीकानेर में जन्मी हूँ, पली हूँ, बड़ी हुई हूँ। जो मैंने विकास महारानी साहब की गवर्नमेंट के अंदर देखा कि यहाँ पे बीकानेर के अंदर एक फील गुड फैक्टर आया, क्योंकि काम और विकास दिखा, तो हर एक की ज़बान में है कि आ, उन उनका जो कार्य करने का शैली था और वो जिस हिसाब से उन्होंने विकास कराया, वैसा विकास उन लोगों ने कहीं देखा ही नहीं था।
जी, आपका कहना है खूब विकास हुआ है। Siddhi जी, पिछली बार आप पूरे राजस्थान में सबसे ज़्यादा वोटों से जीते थे, करीब अट्ठावन हज़ार के करीब वोटों से आप जीती थी, तो इस बार क्या लग रहा है?
आई होप अच्छा हो। I am taking each day as it comes. इतना मैं ज़्यादा सोच भी नहीं रही हूँ, मैं अपना कैंपेन अच्छा चला रही हूँ।
और इन इन पाँच सालों में सबसे अच्छा जो आपको लगा हो राजनीति में आने के बाद, आपको लगा हो कि बहुत आपको अच्छा लगा, सबसे बेहतर आपका वक्त जब रहा?
जब हमने वार्ड बनाने का सोचा था ना, तो हम लोग बिल्कुल डेफिनेटली एनवायरनमेंट और हॉस्पिटल केयर उस साल हमारा मुद्दा था, और वो वार्ड बनाने के लिए जिस हिसाब से हम लोगों ने मेहनत की और वो वार्ड खड़ा होके उसको चलाने के अंदर डेफिनेट दूसरी मेहनत, सो वो मेरे लिए सबसे दिलचस्प था। और actually if I look at it now ना, I am so glad मैंने किया।
जी, बहुत बहुत खुशी होती है।
हाँ, क्योंकि वो इतना सिंगल मोस्ट पॉजिटिव एक्सपीरियंस रहा है कि हम लोग सुनते हैं कि अरे इस महीने तो पंद्रह हज़ार डिलीवरी हुआ, इस महीने तीस हज़ार डिलीवरी हुआ, तो हम लोग बड़े खुश हो जाते हैं।
जी, बहुत खुशी होती है। एक और आखिरी सवाल Siddhi जी आपसे, आपके जो दादा थे करणी सिंह जी, महाराजा करणी सिंह जी, वो जाने माने निशानेबाज थे, निशानेबाजी का शौक है आपको?
शौक है पर प्रैक्टिस का टाइम नहीं है ना, मैंने कभी किया।
जी, आपने निशानेबाजी नहीं की लेकिन राजनीति में निशाने निशाना खूब साध रही हैं आप, और राजनीति में निशाना आपका सटीक भी बैठा है, पहला निशाना सटीक बैठा, अब दूसरे की तैयारी है।
Thank you, thank you for saying this.
तो Siddhi कुमारी हमारे साथ मौजूद थी, जिनका कहना है कि निशानेबाजी का शौक उन्होंने है, निशानेबाजी उन्होंने नहीं किया, लेकिन इतना ज़रूर है राजनीति में वो खूब निशाना साधती हैं, सटीक निशाना साधती हैं, और इस बार दूसरा मौका है उनका, दूसरी बार बीकानेर पूर्व से चुनाव लड़ रही हैं और उनको उम्मीद है कि इस बार भी यहाँ के मतदाता उन्हें उसी तरह का प्यार देंगे, उसी तरह की जीत देंगे। कैमरा पर्सन संजीत के साथ Rohit Saval, India News, Bikaner.